आपने शरीर के चक्रों से जुड़ी हुई कई बातों को सुना और पढ़ा होगा लेकिन क्या आप इन चक्रों के बारे में अच्छी तरह जान पाए हैं? असल में हमारे शरीर में साथ तरह के चक्र होते हैं जिनका हमारी हेल्थ से सीधा कनेक्शन है ये चक्रा आत्मा शरीर और स्वास्थ के बीच बैलेंस बिठाने का काम करते हैं ये सुनिश्चित करते हैं कि पूरे शरीर में उर्जा का एक जुड़ाव हो और समान रूप से प्रवा हो ये चक्रा आपकी रीड की हड़ी के बिलकुल सिरे से शुरू होते हैं और आपके सिर के उपर तक जाते हैं हर एक चक्र की अपनी वाइबरेशन, फ्रिक्वेंसी और कलर होता है और ये विशेश कारियों को कंट्रोल करते हैं ये चक्र, emotional reactions, desires, confidence और fear के level और यहां तक की physical symptoms और उनके side effects के माध्यम से लोगों को वास्तविक्ता का अनुभव करने का तरीका निर्धारित करते हैं चक्रों में उर्जा ब्लॉक होने से चिंता, सुस्ती या पूर डाइजेशन जैसे लक्षन दिखाई देते हैं ध्यानिक जीवन में मनिश्य योग अभ्यास के माध्यम से अपने चक्रों को बैलन्स कर सकता है मनिश्य में इन चक्रों का बैलन्स और प्योरिफिकेशन बहुत जरूरी है चक्रों के बैलन्स होने पर मनिश्य की काया निरोगी होती है पसनालिटी अट्रक्टिव होती है और उसमें positive energy का संचार होता है चक्रों को balance करने के लिए रेकी, acupressure, acupuncture, yoga भ्यास और aroma therapy का अपयोग किया जाता है हमारे शरीर में 7 प्रमुक चक्र कुछ इस प्रकार है पहला, root चक्र, मूलाधार चक्र इसे मूल चक्र भी कहते हैं ये चक्र spinal cord के मूल में सबसे नीचे स्थित है और ये red color को represent करता है इसके imbalance होने पर prostate problems, मुटापा, arthritis, varicose veins, low back problems, hip problems जैसी समस्याय होती है दूसरा, sacral chakra, स्वादिष्ठान चक्र ये चक्र, पेट के निचले भाग में स्थित है और ये orange color को represent करता है imbalance स्वादिष्ठान चक्र की वजए से reproductive issues, importance, muscle pain, lower back pain आदी बिमारिया होती है तीसरा, solar plexus chakra, मनीपुर चक्र ये चक्र नाभी में स्थित होता है और ये yellow color को represent करता है इस चक्र के imbalance होने की वजए से digestive disorders, indigestion, diabetes, high blood pressures, ulcers जैसी शारिरिक बिमारिया होती है चौधा, heart chakra, अनाहत चक्र ये चक्र रिदय में स्थित होता है और ये green और pink color को represent करता है इस चक्र के imbalance रहने पर high और low blood pressure, cardiovascular disorders, lung cancer, breast cancer, allergy, asthma, tuberculosis जैसी बिमारिया होती है पांचवा, throat chakra, विशुद्धी चक्र इसे कंठ चक्र भी कहते हैं ये चक्र कंठ में स्थित है और ये blue color को represent करता है इस चक्र के imbalance रहने पर मुख्य रूप से mouth, teeth, jaws, throat, neck, isophagus, thyroid gland से जुड़ी समस्याय रहती है हमारा 6th चक्र होता है 3rd eye chakra आग्या चक्र इसे अजना चक्र भी कहते हैं ये चक्र eyebrows के center में स्थित है और ये चक्र purple और indigo color को represent करता है इस चक्र के imbalance रहने पर stress, migraine, headaches, visual impairment, short-sightedness, glaucoma, cataracts, sinus और ear problems जैसे विकार होते हैं और सात्वा और आखरी चक्र है crown chakra, सहस्त्रार चक्र ये चक्र सिर के ताज पर स्थित है इसे sheer चक्र भी कहते है ये चक्र violet और white color को represent करता है इस चक्र के सक्रिय न रहने पर depression, Parkinson's disease, schizophrenia, epilepsy, diseases such as Alzheimer's and headache, sadness और dizziness की प्रवरत्री होती है इस चक्र को योगा भ्यास के द्वारा संतुलित किया जा सकता है ये साथ चक्र शरीर में शक्तिशाली बिंदू हैं जो आपको जीवन में physical और emotional balance बनाये रखने में मदद करते हैं इस कारण से ये बहुत जरूरी है कि आप इन energy centers का नियमित रूप से निरिक्षन करें और अपने व्यस्त दिन में से प्रतियक में spiritual energy के flow को बहतर बनाने के लिए समय निकालें अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम imbalanced chakra को balance कर सकते हैं अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो हमें comment section में जरूर बताएं ऐसी और वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें